हेलो दोस्तों, मैं राजा स्वागत करता हूं आपका आरसी क्लासेस में। दोस्तों आज की क्लास में हम पढ़ेंगे उत्तराखंड का इतिहास। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है, तो प्लीज़ आपने वीडियो के अंत तक बने रहना है और ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है। और दोस्तों अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं ताकि आपको हमारा वीडियो टाइम पर प्राप्त हो सके। और प्लीज़ चैनल और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, क्योंकि एक फ्री वीडियो चैनल है। और प्लीज़ वीडियो को लाइक करना न भूलें। तो देखिए दोस्तों, आज की क्लास में हम पढ़ेंगे उत्तराखंड का इतिहास और उसमें हम पढ़ेंगे उत्तराखंड इतिहास के प्रमुख स्रोत। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोतों में उत्तराखंड का आद्य ऐतिहासिक विवरण प्राप्त होता है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका इसमें उत्तराखंड का सबसे पहला उल्लेख। तो देखिए उत्तराखंड का सबसे पहला उल्लेख किसमें मिलता है आपका? ऋग्वेद में। और सबसे प्राचीन वेद भी किसे कहा जाता है, किसे माना जाता है? ऋग्वेद को। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है। और ऋग्वेद में उत्तराखंड को देवभूमि या मनुष्यों की भूमि कहा गया है। ये क्वेश्चन उत्तराखंड की परीक्षाओं में पूछा गया है। नेक्स्ट आपका देखिए, ऋग्वेद के ब्राह्मण ग्रंथ ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड को कुरुओं की भूमि और उत्तर कुरु कहा गया है। तो देखिए ऋग्वेद के जो ब्राह्मण ग्रंथ है ऐतरेय ब्राह्मण में उत्तराखंड को क्या कहा गया है? कुरुओं की भूमि या उत्तर कुरु कहा गया है। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए, पाली भाषा के बौद्ध ग्रंथ में उत्तराखंड को हिमवंत कहा गया है। अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अगेन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये पूछा गया है। तो पाली भाषा के बौद्ध ग्रंथों में उत्तराखंड को क्या कहा गया है? हिमवंत। और बौद्ध धर्म का संस्थापक कौन है आपका? गौतम बुद्ध। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका, नेक्स्ट पॉइंट है इसमें देखिए उत्तराखंड हिमालय के मध्यवर्ती भाग का एक अंचल है और भौगोलिक रूप से इसे क्या कहा जाता है? मध्य हिमालय कहा जाता है। और आर्यों का आदि निवास स्थान भी कहाँ माना जाता है आपका? मध्य हिमालय। नेक्स्ट पॉइंट है देखिए इसमें वैदिक काल में दक्ष और यक्ष विध्वंस के कारण शैवों के दो प्रमुख केंद्र बन गए। एक तो बन गया आपका केदार और दूसरा आपका बन गया मानसरोवर। जो केदार प्रभाव वाले क्षेत्र है उनको क्या कहा गया? kedarkhand कहा गया। और ऐसे ही कैलाश मानसरोवर प्रभाव वाले क्षेत्र को क्या कहा गया आपका? manaskhand कहा गया। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें skand puran में पांच हिमालयी क्षेत्रों को बताया गया है। उसमें आपका पहला नेपाल, दूसरा आपका manaskhand, तीसरा आपका kedarkhand, चौथा आपका जालंधर, पांचवा आपका कश्मीर। और देखिए manaskhand और kedarkhand ने मिलकर आपका क्या बनाया है? उत्तराखंड बनाया है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें skand puran में माया क्षेत्र, ठीक है, माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक के भाग को क्या कहा जाता था? kedarkhand कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट इसमें manaskhand में देखिए नंदा देवी से कालगिरी पहाड़ी चंपावत तक के एरिया को क्या कहा जाता था आपका? manaskhand कहा जाता था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो देखिए kedarkhand कहाँ से कहाँ तक था आपका? माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक। और ऐसे manaskhand कहाँ था, कहाँ से था आपका? नंदा देवी से कालगिरी पहाड़ी चंपावत तक आपका manaskhand था।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें देखिए kedarkhand व manaskhand की विभाजन रेखा। पूछा गया क्वेश्चन है तो kedarkhand व manaskhand की विभाजन रेखा क्या है आपकी? नंदा देवी पर्वतमाला। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें देखिए उत्तराखंड में प्रचलित लोक साहित्य में लोक गाथाएं प्रचलित हैं जिनको स्थानीय भाषा में क्या कहा जाता है आपका? पवाड़ा, भड़ो और जागर। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कि जागर कहाँ प्रसिद्ध हैं शायद, या जागर कहाँ लगाए जाते हैं, तो उत्तराखंड में लगाए जाते हैं। लास्ट टाइम ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें देखिए विदेशी साहित्य, इसमें से भी अक्सर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। चीनी यात्री युआन चांड, या जिसको हम क्या कहते हैं ह्वेन सांग भी कहते हैं, सातवीं सदी में यहाँ आया और अपने यात्रा वृत्तांत सी यू की, ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, तो उसका जो यात्रा वृत्तांत क्या था सी यू की में उसने विभिन्न शहरों का उल्लेख किया है। तो सबसे पहले हम उन शहरों के बारे में जानेंगे जिनमें से अक्सर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहले देखिए हम जानते हैं ह्वेन सांग के बारे में। तो देखिए ह्वेन सांग किसके काल में आया था भारत? हर्षवर्धन के काल में। बहुत टाइम में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है, आप अभी हर्षवर्धन पढ़ेंगे बाद में। तो देखिए हर्षवर्धन किसका भाई था? राज्यवर्धन का भाई था और इसकी सिस्टर थी आपकी राज्यश्री। और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि हर्षवर्धन कौन से यंत्र को, वाद्य यंत्र को बजाने में निपुण था, तो वीणा। और इसकी रचना है नागानंद, रत्नावली और प्रियदर्शिका, जो संस्कृत में लिखी थी, बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत टाइम में क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। और इसकी जीवनी लिखी आपका बाणभट्ट ने और उस पुस्तक का नाम था आपका, या उस ग्रंथ का नाम था हर्षचरित। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आप अगर रिलेट करना सीखेंगे तो आपको हर चीज़ आसानी से याद हो जाएगी। देखिए अब आपका विदेशी साहित्य में जो सातवीं सदी में क्या आया, ह्वेनसांग आया, तो उसने अपनी यात्रा वृत्तांत सी क्यू में कुछ शहरों का उल्लेख किया है, तो उनके बारे में आप जानते हैं। देखिए ब्रह्मपुर, तो ब्रह्मपुर क्या था आपका? उत्तराखंड। शत्रुघ्न नगर जो उत्तरकाशी और हिमाचल के मध्य का क्षेत्र था, तो उसको क्या नाम दिया उसने? शत्रुघ्न नगर। और ऐसे गोविषाण, तो काशीपुर। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा भी जाता है कि काशीपुर का प्राचीन नाम क्या है, तो गोविषाण। ऐसे सुदनगर, तो कालसी का प्राचीन नाम सुदनगर। और तिकसेन मैंने आपको लास्ट टाइम पिथौरागढ़ में बताया भी था, तो आपका मुंशियारी का प्राचीन नाम क्या हो गया? तिकसेन। और ऐसे बक्सी, तो बक्सी किसका प्राचीन नाम है आपका? नानक मत्ता का। और ऐसे मोइलो, तो मोइलो किसका प्राचीन नाम है आपका? हरिद्वार का। अब हमारा नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें kedarkhand या गढ़वाल का इतिहास। तो देखिए इसमें कुछ प्रमुख पुस्तकें हैं जिसमें क्या होता है इस क्षेत्र का उल्लेख मिलता है, तो उन पुस्तकों को जानना भी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहले आपका अष्टाध्यायी, तो अष्टाध्यायी किसने लिखी? पाणिनि ने। और ऐसे रघुवंशम मेघदूत, ये किसने लिखा आपका? कालिदास जी ने। काव्य मीमांसा ये लिखी आपका राजशेखर ने। और ऐसे ही मानवोदय काव्य किसने लिखा? महाकवि भरत ने। और ऐसे गढ़ राजवंशम किसने लिखा?
मोलाराम बहुत इंपॉर्टेंट है। एक मैं छोटा सा वीडियो बनाऊंगा मोलाराम जी के बारे में, इनके पूर्वज क्या थे आपके, सोनार थे, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। तो इन सब पुस्तकों में देखिए जगह अष्टाध्यायी, रघुवंशम, काव्य मीमांसा, मनोदय काव्य, गढ़ राजवंशम, इन सभी पुस्तकों में इस क्षेत्र का उल्लेख मिलता है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है इसमें, प्रारंभ में गढ़वाल क्षेत्र को badri ka ashram, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तपोभूमि और आपका kedarkhand और साथ साथ में आपका स्वर्ग भूमि भी कहा जाता था। तो प्रारंभ में गढ़वाल क्षेत्र को क्या कहा जाता था? badri ka ashram, तपोभूमि, स्वर्ग भूमि और साथ साथ में kedarkhand कहा जाता था। तो नेक्स्ट पॉइंट है इसमें देखिए गढ़वाल का गठन। तो गढ़वाल का गठन कब हुआ आपका? 1515 में। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए परमार शासक अजयपाल, कौन सा राजा था आपका? ये सैंतीसवां राजा था। इसने 1515 ईस्वी में गढ़वाल के टोटल बावन गढ़ों को जीता और उनका एकीकरण कर दिया। तब से वहाँ का नाम क्या हो गया आपका? गढ़वाल हो गया। तभी गढ़वाल शब्द किसकी देन मानी जाती है? परमार वंश की देन मानी जाती है, परमारों की देन मानी जाती है। नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें देखिए पुराणों के अनुसार अलकापुरी फूलों की घाटी। देखिए पुराणों के अनुसार अलकापुरी फूलों की घाटी में कुबेर की राजधानी थी, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। और अलकापुरी में ही मनु का निवास स्थान भी माना जाता है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है आपका इसमें देखिए, नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें देखिए महाभारत काल में पुलिंद raja subhau की राजधानी थी आपका श्रीनगर, और श्रीनगर का प्राचीन नाम श्री क्षेत्र और श्रीपुर। और देखिए श्रीनगर किस नदी के किनारे स्थित है? अलकनंदा नदी के किनारे, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। रामायण कालीन banasur की राजधानी थी आपका ज्योतिषपुर, जिसे आजकल क्या कहते हैं हम? जोशीमठ। ये क्वेश्चन भी उत्तराखंड की परीक्षा में पूछा जा चुका है। और देखिए ज्योतिर्मठ का अपभ्रंश ही आपका क्या है? जोशीमठ। और शंकराचार्य ने यहाँ पर तप किया था, तब इसका नाम क्या दिया था उन्होंने? श्रीमठ दिया था। और जब उनको यहाँ आत्मज्योति के दर्शन हुए तो यहाँ का नाम क्या कर दिया आपका? ज्योतिर्मठ। ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें देखिए वशिष्ठ गुफा, वशिष्ठ कुंड और वशिष्ठ आश्रम कहाँ स्थित है आपका? टिहरी के विसोन पर्वत में स्थित है। और ऐसे ही देखिए आपका टिहरी, टिहरी भागीरथी, भिलंगना और पातालगंगा नदी के संगम पर स्थित है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जा सकता है। और टिहरी रियासत की नींव कब रखी? तो 28 या 30 दिसंबर 1815 को सुदर्शन शाह ने रखी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्लीज आपने इनको अच्छे से नोट कर लेना है। और ऐसे ही आपका 1 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी जिला बनाया गया और इंडिया में शामिल किया गया। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए skand puran में आपका टिहरी को क्या कहा जाता है? धनुवंती कहा जाता है। प्राचीन नाम है तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ऐसे आपका गणेश प्रयाग और धनुष तीर्थ आपका किसका प्राचीन नाम है? टिहरी का। kedarkhand में इसको क्या कहा जाता था? धनुष तीर्थ और गणेश प्रयाग। नेक्स्ट पॉइंट देखिए आपका वैदिक काल में गढ़वाल क्षेत्र में दो प्रसिद्ध क्या थे आपके? विद्यापीठ थे, जहां हमको शिक्षा प्रदान की जाती थी। वैदिक काल में गढ़वाल क्षेत्र में दो प्रसिद्ध विद्यापीठ थे। पहला तो आपका था बद्री का आश्रम और दूसरा था आपका कण्वाश्रम।
कण्वाश्रम आपका कहाँ स्थित है? आपका पौड़ी में स्थित है। Malini Nadi Malini Nadi के तट पर स्थित है आपका कण्वाश्रम। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। और कण्वाश्रम का आधुनिक नाम क्या आपका चौका घाट पूछा जा सकता है। देखिए यहीं पर ही आपका भरत का जन्म हुआ, जिसके कारण हमारे देश का नाम क्या पड़ा? भारत पड़ा। और आपका कण्वाश्रम से जुड़ी प्रेम कहानी आपका राजा दुष्यंत व शकुंता शकुंतला की, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। और यहीं पर ही आपका कालिदास ने अभिज्ञान शाकुंतलम भी लिखा है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है आपका देखिए इसमें महाभारत में केदारनाथ को क्या कहा जाता था? तो महाभारत के टाइम में केदारनाथ को कहा जाता आपका भृंगतुंग। क्या कहा जाता था? भृंगतुंग। पूछा गया क्वेश्चन है। खसदेश भी कहा जाता था। और ऐसे ही आपका गढ़वाल क्षेत्र में तपोवन, लक्ष्मण जी ने यहाँ तप किया था, ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए, बौद्ध धर्मों का सर्वाधिक प्रचार प्रसार किसके टाइम हुआ? तो गढ़वाल में बौद्ध धर्मों का सर्वाधिक प्रचार प्रसार कब हुआ? खसों के टाइम में हुआ। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए, नारद गुफा, व्यास गुफा, मुचकुंद गुफा, देखिए इन गुफा में वेदों की रचना की गई और किनके द्वारा की गई? वेद व्यास या वाद नारायण द्वारा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है। और ये सब गुफाएं आपकी कहाँ स्थित है? चमोली जनपद में स्थित हैं। अब हम पढ़ेंगे manaskhand या कुमाऊं का इतिहास। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होने वाले हैं इसमें, जो अक्सर परीक्षा में पूछ लिए जाते हैं। देखिए पौराणिक ग्रंथों के अनुसार चंपावत के पास कच्छप पीठ आकृति के समान कानादेव या कांतेश्वर पहाड़ी पर भगवान विष्णु का कूर्मा अवतार हुआ था और वहीं से आपका शब्द आया कुमू, जो बाद में क्या हो गया, अपभ्रंश होकर आपका कुमाऊं हो गया। देखिए कुमाऊं शब्द का सबसे पहले उल्लेख किसमें मिलता है आपका? आईने अकबरी में मिलता है। और आईने अकबरी किसने लिखी है? अबुल फजल ने। बहुत टाइम पूछा गया है। तो कुमाऊं शब्द का सबसे पहला उल्लेख किसमें मिलता है आपका? आईने अकबरी में। और किसने लिखी है? अबुल फजल ने। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए, मुस्लिम इतिहासकारों ने चंदों के राज्य को कुमायूं कहा है। तो चंद वंश का संस्थापक आपका कौन है? सोमचंद। और अंतिम किंग कौन है आपका? महेंद्र चंद। देखिए दोस्तों इसमें नेक्स्ट पॉइंट है, कूर्मांचल नाम का अभी तक, ठीक है, पाए गए शिलालेखों में सर्वप्रथम उल्लेख किसमें मिलता है आपका? नागनाथ के, ठीक है, नागनाथ के प्रसिद्ध मंदिर के शिलालेख जो चंपावत में स्थित है उसमें मिलता है। और ये शिलालेख राजा वीरचंद के समय का है। और देखिए उस शिलालेख में आपका किसका नाम उल्लेखित है? रुद्रचंद का नाम लिखित है। नेक्स्ट पॉइंट आपके देखिए इसमें पौराणिक ग्रंथों में कुमाऊं को क्या कहा गया आपका? manaskhand कहा गया है। इंपॉर्टेंट। तो पौराणिक ग्रंथों में कुमाऊं का नाम क्या है आपका? manaskhand या कूर्मांचल। नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें कुमाऊं क्षेत्र का सर्वाधिक उल्लेख। तो देखिए कुमाऊं क्षेत्र का सर्वाधिक उल्लेख किसमें मिलता है आपका? skand puran के manaskhand में कुमाऊं क्षेत्र का सर्वाधिक उल्लेख मिलता है। अब देखिए नेक्स्ट है आपका इसमें यहाँ कुछ वंशों ने राज किया या उनके वंश यहाँ पर थे। देखिए वंश कौन कौन से थे? किरात, नाग, किन्नर, विद्याधर और गंधर्व। देखिए किरातों के वंशज या जिनको हम क्या कहते हैं, किन्नर या कीर भी कहते हैं, और ये कौन से प्रजाति के थे? मंगोल प्रजाति के। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। और इनके वंशज आजकल कहाँ है आपका? डीडीआर क्षेत्र में पाए जाते हैं। और इनकी भाषा क्या है आपकी? मुंडा। ये क्वेश्चन भी उत्तराखंड की परीक्षाओं में पूछा जा चुका है।
नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें देखिए नाग प्रजातियों का सबसे प्रसिद्ध मंदिर। तो नाग प्रजातियों का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है आपका बिनाग मंदिर या बेरीनाग मंदिर, जो जनपद पिथौरागढ़ में स्थित है। और नागों के अन्य मंदिर है आपके प्रमुख कालीनाग मंदिर, पिंगल नाग मंदिर, वासुकी नाग मंदिर, सुंदरी नाग मंदिर, आदि नाग मंदिर, धुमरी नाग मंदिर और वरही नाग मंदिर। नेक्स्ट पॉइंट आपका देखिए यक्षों के निवास प्रमाण के सबूत। तो कहाँ से मिलते हैं आपके? जाखन देवी मंदिर से मिलते हैं। और कहाँ स्थित है आपका ये मंदिर? अल्मोड़ा में स्थित है। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका खस प्रजाति। देखिए राजपूतों के शासन से पहले कुमाऊं में प्रभुत्व शक्ति था आपका किसका? खस प्रजाति का। देखिए नेक्स्ट पॉइंट है आपका इसमें तारीख ए मुबारक शाही। देखिए तारीख ए मुबारक शाही किसने लिखा है? याहिया बिन अहमद सर हिंदी ने लिखा है। तो इसमें क्या है आपका? तुगलक वंश और सैयद वंश के बारे में इन्होंने लिखा है। और तुगलक वंश का संस्थापक आपका गयासुद्दीन तुगलक और ऐसे सैयद वंश का संस्थापक है आपका खिज्र खां। इंपॉर्टेंट है, हिस्ट्री में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए तारीख ए मुबारक मुबारक शाही के अनुसार 1380 में दिल्ली सुल्तान फिरोज तुगलक ने कटहर क्षेत्र में विद्रोही का दमन किया और उनको कुमाऊं क्षेत्र में भगा दिया। और वहां से जब वो भागे तो कुमाऊं क्षेत्र में आए। फिरोज तुगलक देखिए सर्वाधिक गुलाम रखने वाला शासक फिरोज तुगलक, ब्राह्मणों पे जजिया कर लगाने वाला शासक फिरोज तुगलक, बहुत टाइम क्वेश्चन पूछा गया है। तो अब हम पढ़ेंगे अभिलेखीय स्रोत। देखिए सबसे पहले हम पढ़ेंगे गोपेश्वर त्रिशूल के बारे में। तो ऐसे पूछा जाता है कि गोपेश्वर का प्राचीन नाम क्या है आपका? गोस्थल और गोथला। और ये भी पूछा जाता है कि गोपेश्वर किस जनपद में स्थित है, तो आपका चमोली जनपद में स्थित है। देखिए यहाँ से रुद्रशिव मंदिर परिसर से अभिलेखित त्रिशूल प्राप्त हुआ है और उसमें क्या आपके दो अभिलेख हमें प्राप्त हुए हैं। पहला आपका गणपतिनाथ का, दूसरा आपका अशोक चल्ल का। इसमें नागवंशी शासक स्कंद नाग, विभु नाग और अंशुनाग के हमें लिखित साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपका देखिए बागेश्वर का शिलालेख। देखिए ये आपका शिव मंदिर है और इसमें भूदेव का लेख प्राप्त हुआ है जो आपका कत्यूरी शासक है और इसमें आठ राजाओं के नाम लिखित हैं। और इसी अभिलेख से हमें ज्ञात होता है कि प्रथम कत्यूरी शासक आपका कौन था? वसंत देव था, जिसको हम कत्यूरी राजवंश का संस्थापक भी मानते हैं, जिसे वसंत देव या असंत देव भी कहा जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आपका इसमें देखिए देखिए अगला शिलालेख है हमारा पांडुकेश्वर शिलालेख। तो पांडुकेश्वर शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? बद्रीनाथ के पास से। और बद्रीनाथ धाम कहाँ स्थित है आपका ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है तो चमोली जनपद में। और बद्रीनाथ धाम किस नदी के किनारे है? तो अलकनंदा। देखिए पांडुकेश्वर शिलालेख से हमें चार ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं और इन्हीं ताम्रपत्रों से हमें पता चलता है कि कत्यूरी की राजधानी क्या थी आपकी? कार्तिकेयपुर थी। और एक ताम्रपत्र आपका गंगाभद्र जो लेखक है उसका वर्णन किया गया है और इन ताम्रपत्रों का उल्लेखन किसने कर रखा है आपका? ललित सूरदेव ने कर रखा है। नेक्स्ट आपका देखिए इसमें धारसिल शिलालेख। तो धारसिल शिलालेख हमें ऊखीमठ से प्राप्त होता है और ऊखीमठ कहाँ स्थित है आपका? रुद्रप्रयाग में। ये क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है। और ये जो शिलालेख हैं अनंतपाल के हैं जो पवार शासक है और गढ़वाल क्षेत्र से सबसे प्राचीन शिलालेख है आपका ये। नेक्स्ट आपका देखिए समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में उत्तराखंड को क्या कहा गया है? तो कृतपुर या कर्तपुर कहा गया है। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है।
तो दोस्तों इसी के साथ आज की क्लास हमारी यहीं पे समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको बहुत पसंद आएगी। आज की क्लास में मैंने आपको उत्तराखंड के इतिहास से संबंधित बहुत महत्वपूर्ण बिंदु बताए जो उत्तराखंड की परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो प्लीज़ आपने वीडियो को अंत तक जरूर देखना है और ज़्यादा से ज़्यादा इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और दोस्तों अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाएं और प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें। जय हिंद।